दोस्तों अगर आप भी confused है कि हम कौन सा screen recorder यूज़ करना चाहिए screen record करने के लिए और live stream करने के लिए suppose अगर आप gaming की live stream करते हो और उसकी screen को record करना चाहते हो और या आप किसी tutorial के लिए आप screen record करना चाहते हो तो कौन सा skin recorder best रहेगा आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हो वीडियो में लास्त तक बने रही हैगा क्योंकि इस वीडियो में आपको best skin recorder बताने वाला हो कौन सा best skin recorder है जो आपको use करना चाहिए अपने tutorials के लिए यह अपनी live streaming के लिए गैमिंग परपस के लिए अगर आपको YouTube चैनल है आप YouTube के लिए आप वीडियो को रिकोड़ करने चाहते हैं तो कौन सा skin recorder best रहेगा इस वीडियो में आपको यह बताने वाला हो वीडियो complete वोच करें तो सबसे पहले आपने play store पर जाना है और play store से आपने यहाँ पर एकस रिकोड़र टाइप अना है यहाँ पर एकस रिकोड़र आप टाइप करेगे तो यहाँ पर एकस रिकोड़र आपके सामने young partner आजाएगा इसकी रिकोडर यहाँ पर देख सकते हैं तो इसके 10 क्रोड से भी ज्यादा डाउनलोड है तो और इसकी रेटिंग भी काफी अच्छी है 4.7 की यहाँ पर रेटिंग मिल जाती है तो आप सिंप्ली इसको इंस्टॉल कर लेगा है इंस्टॉल हो चुका है इसको उपन करें इसके लिए तो यहाँ पर आपने इनेवल फ्लोटिंग आइकन अगर आप फ्लोटिंग आइकन इस तरीके से अपनी इसकी प्लाने चाहते हो कि मैं कोई भी टूटोल बता रहा हो और यहां पर कोई पॉन्ट स्कूल मैं हाइलाइट करना चाहते हो तो आप वहाँ पर पैंसि को अन्हाद करें से हैं खेश और मुण Alois करें को कि अलाओ कर देगे तो यहां पर आप 9 मिलेगा इस को सिम्पल एंड क्लीन इंटरफेस देचना को मिलेगा यहां अप कि क्लीक करने से पहले आपने किस फेटिंग को जरूड कर लेना है यहां पर आप आप सेटिंग माईएगा, सेटिंग के आइकन पर क्लिक करेंगे, यहां पर आपको ओडियो सेटिंग मिल जाएगी, ओडियो सेटिंग यहां पर यहां अभी यूट पर है, तो आप इस पर क्लिक करना है और यहां पर microphone यहां select कर लेना है, अगर आप external microphone यूश करना चाहते हो, जैसे कि आप माइक यूज करना चाहता हो तो उसके लिए आपने माइक्रोफोन को यहां पर स्लेट करना होगा अलाओ कर देगा इसको अगर आप नहीं करना चाहते हो तो आप यहां पर स्लेट कर सकते हो अगर आप इंटर्नल वोइस को करना चाहते हो तो यहां पर इंटर्नल सब्सक्राइब करना है और यहां पर आपने जो मैक्सिमम पिक्सलेस कर जो रिजूलिशन से यह आपने तो यहांपर पिक्सल का से चेवं आपने रिजूशन से यहां इसे हां पर तो यहां पर आपको पीचल गार करें तों कि क्लिक करकें और को जो है इस पीड में यहां सेलेट कर सकते हो और यहां पर Concept तो यहाँ पर आप इसको और रहने देगे उसके बाद यहाँ पर लोकेशन का एक उप्शन मिलेगा कि आप अपनी रिकोर्डिंग को कहां सेफ करने चाहते हो यहाँ पर यह बाई डिफोर्ट इंटर्नल है अगर आप एक्ष्टनल में सेफ करने चाहते हो तो आप यहाँ पर स्लेट कर सकते हो एस डिकार ठीक है तो इंटर्नल एस डिकार्ड तो अपने कोडिक यहां सेफ करने चाहते हो अपनी स्कीन रिकोर्डिंग को तो यहां से मैंने इस यह इंटर्नल सेट कर लिया है तो यहाँ पर आपको एक उप्शन मिले चाहते हो तो यहां पर 3GB तक आप इसका कर सकते हो 3GB तक आगेने के बाद यह आपकी जो recording है यह बंद कर देगा तो यह लिमिट आप यहां से इसकी सेट कर सकते हो वीडियो को यहां पर आप कुछ और सेटिंग मिल जाएगी नीचे चलड़ सेटिंग में तो यहां पर आप recording mode को स्लेट कर सकते हो यहां पर performance mode तो to normal mode पर नसको चाहते हो अगर आप यहाँ करसकते हो इसको चेक कर सकते हो, तो आपавно इसको पर यहां से इसको चेख कर देना है और नीचे टच टूल्स का और टाट टूल्स लिहां पर आपने इसको Yes कर देना है यहां से यह अपने डिवाइस से करना होता है डेवलपर में जाके जहाँ पर भी अगर आप ये सेटिंग को भी समझाते हो आप लिए टुटोर्यल्स में जहाँ पर भी आप किलिक करेंगे तो यह आपको मापर इंप्रेशन दिखाएगा टच होता हुगा यहाँ पर आपको फ्लोटिंग बॉल को कस्टमाइज कर सकते हो य यहाँ पर यह countdown 3 seconds चलेगा तो यहाँ पर आपकी J hoarding has स्टर्ण हो गई है तो मैं यह पर आप करके दिखाता हूं कि यहां पर आपको यह floating आइकन दिखेगा आज simply आगर आपने कोई जैसे तो यहां पर आपको यह ये pen का option दिखेगा जैसे आपने हैंपर किसी option को इंगर हाइलाइट करना और आप इस तरह के सब्सक्राइब सीयुव कर सकता हो सब्सक्राइब चाहिए तो आप सजी यूज कर सकते हो इस तरीकसे आप हाईलाइट कर सकतो हो इससे यह होता है कि जब और करते तो यहाँ पर हमारी विवर्स होते हैं वह vent is को रिलेट कर पाते हैं कि भाइं कॉंस वप्षण हें बता रहा है कुए कभी कि शूड़े-व्बशली होते हैं आप एक दम से जो वीवर्स होते हैं उनको दिहान नहीं जा पाता है तो इस तरीके से हम महाँ पर हाइलाइट कर सकते हैं जिससे कि उनको जल्दी समझ में आ जाए यहाँ पर क्यां सोट लेना चाहते हो तो आप recording करते हैं वक्त इसकी शोट भी ले सकते हो जर्ट आपने केमरा वाइकन पर क्लिक करना है तो यहां यहां से आप वीडियो को क्लिक कर पाएगा इस टौप में लिए यह ख़र और यहां पर सुण्प्टित कर लेंग हैं चाहते हो यहां पर आपने simply इस वाल आइकन भी क्लिक करना होगा तो आपकी जो रिकोर्डिंग है वो यहां पर सेव हो चुकी है चलिए मैं हाँ आपको दिखाता हूं कैसी आपकी जो रिकोर्डिंग हो इस्टार्ट हो गई है तो मैं हम अपर पर दिखाता हूं तो यह फ्रेंड्स हमारी जो अभी हमने रिकोर्डिंग की दिए वो यहां पर चलिए काफी अच्छी कॉलिटी में आपको यहां पर फुल रेजोलेशन में आपको टेंटी पिक्सल में यहां पर यह रिकोर्ड करके देता है और आपको यहां पर काफी सारे फीचर्स में मिल ज जाते हैं देख सकते हो यहां पर जिससे की हमारी जो ओडियेंस है वह इसली कोई भी टॉपिक को समझ सके हैं अगर हम जो भी समझाना चाहरे हैं वह यहां पर आप समझा सकते हो एक्स पेकोड़र की मतदस्थ से तो चले मैं यहां पर इसको बेक कर देता हूं तो जितनी भी आपने रिकोड़ करी हुई वीडियो वह आपको यहां दिख जाएगी अगर आप डिलीट करना चाहत हो यहां पर इसको डिलीट कर सकते हो सिंप्ली सेलेट करें और यहां पर इसको डिलीट कर दे रहे हैं ठीक है तो यह टांस बीन में चले जाएगी आपकी यहाँ पर तो जितनी बीडियों आपको यहाँ पर मिल जाएगी अगर ठीक है यहाँ पर इसको एम्टी कर सकते हो आप इस एक और बहुत यह अच्छा फीचर साफ को समें मिल जाता है अगर आप आपने प्रसकार करना बने क्लिक करेगा आप तो देख सकते हो यहाँ इसकी रेकलिक हमारा ओन हो गया है ठीक है तो यहां पर रिकोर्टिंग के साथ और दें 건데 तो dispotả cancel रिकोड हो रा है और आप अपनी रिकोडिंग यहां भागो कुरिये यहां से तो हमारे रिकोडिंग श्रय नहीं है यहां से तो एफट सब्सक्राइब कि मैं यहां से हो रही हैं इसको बंद करते कर लोगे यहां से है यहां से स्कंभ और मैं दिकhate हो यहां पर आपको इस तरीकर से आपको यह दिखाई देगी ठीक है आपका camera recording भी दिखाई देगी और आप screen recording जो कर रहे था वो भी आपको यहाँ पर दिखाई देगी तो यह भी काफी अच्छा feature आपको X recorder में मिल जाता है और यहाँ पर आप जैसे plus icon भी क्लिक करते हो तो यहाँ पर आपको live streaming option भी दिख जाएगा वीडियो recording का भी दिख जाएगा जो आप रिकोड कर सकते हो अपनी screen को रिकोड करने के लिए और लाइव आपको मिलता हो एक और informative वीडियो साथ तक तक के लिए टेक केर गुडबाई